तो बई स्वागते दोस्ते को नई वीडियो में तो ये वाली वीडियो बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है आज की वीडियो में रिगार्डिंग पबगी न्यू स्टेट का जो ट्रॉइ मैप है और साथ में जो इरेंगल मैप है उन दोनों के बारे में कुछ चीज़े बतान दोने वालों अगर आप लोग हम्रहय के वीडियो आपके लिए और आप ट्रॉइ मैप खेलते हैं तो ये वीडियो पी आपके लिए तो बीडियो में बात करेंगे क्म परसनल ओपीनिन अग्यों मेरा पास इंपोर्मेशन है उसके रिगार्डिक लिए मैं आपको बता रहा हूं कि आपको कौन सा मरजी केलो उसमें मैं कुछ नहीं करकता लेकिन अब बात करने वाले हैं ट्रॉय और इरेंगल की तो इरेंगल मैप जो है ना आपको पता है कि यार बहुत पराना मैप है दूड़ाई साल से इरेंगल चल निश्रेट का बेसिक है अपना ट्रॉय मैप तो अभी एक चीज में और पता हूं कि ट्रॉय मैप आपको क्यों खेलना चाहिए तो ट्रॉय मैप के रिकार्डिंग निजो इन्परमेशन है उन्हें देने वाला हूं आपको एक तो सबसे बड़ी बात है कि ट्रॉय मैप जो ह है ना वह भी भाई निश्रेट के अंदर ही है वह आप कोई रेंगल में देखने को नहीं मिलेगी और भी जितनी गाड़ी है आप बाइक सबस्क्राइब है तो यह भी एक रीजन है कि आपको ट्रॉय मैप जरूर खिलना चाहिए अब बात कर लेते हैं जितने भी मिशन वग बात कर लेते हैं तो लोकैशन आपको पता नहीं चलेगा तो आप मिशन भी जो है अंदर हम काफी टाइम से देखते हा रहे हो यह वह बहुत सारी होग ड्रॉप लोकेशन भी है तो यह ग्रीजन है कि आपको पर वह गया हैं पंड़ओ ऑन पॉन को एक दो जहाब ना तो यार बहुत सारी ऐसी चीज़ें बहुत सारी बिल्डिंग्स है बहुत सारे स्टॉक्चर वगर ऐसे जो पही नए है तो इसलिए भी आपको यार ट्रॉय मैप ज़रूर खिलना चाहिए मैं तो प्रसनली परफेर करूंगा कि आप ट्रॉय मैप भी खेलो और अब बात कर ले के लिए तो कमेंट करके ज़रूर बताना क्योंकि अभी तक मैंने वह ट्रॉय मैप के अंदरी देखिया तो नई गंस अगर आप DMR वगर ट्राई करना चाहते हो तो यार ट्रॉय मैप आप के लिए बहुत ज़रूरी है आप ट्रॉय मैप खेलते हो अब बात कर लेते हैं कि अगर आप फूचर देख रहे हो पफ़ जी न्यू श्टेट केंदर तो अगर आप फूचर देख रहे हो पफ़ियि न्यू स्टेट के अंदर अंदर थे उन दो बहुत छी pilgrimap वो आपके लिए बिल्कुल सही रहेगा क्योंकि future में बहुत सारे जो competition है या online जो tournament होने वाले हैं जो top 100 में player होंगे worldwide तो भाई उनके बीच में जो tournament होने वाले हैं तो वो भी maximumly chances है कि Troy के अंदर रहें तो भाई अगर आपको tournament में जीतना है tournament खेलना है और number one रहना है तो भाई आपको Troy map की सारी location वगरा सारी चीज़े पता होनी चीए तो ये भी एक reason है कि आपको Troy map जो है वो खेलना चीए मेरे opinion से अब आपका क्या है इसके उपर तो आप सो सकते हैं लेकिन मैं आपको सिरुफ बताई सकता हूँ पब्लिक जो है वो खेल रही है अपना e-rangle, Troy map में इतने सारे लोग नहीं है क्योंकि मैं काफी टाइम से Troy map केल रहा हूँ तो मैंने ये चीज़ नोटिस करी है कि Troy map के अंदर है आज भी आपको अगर rank पुश करना है तो जादा easy है ये रहेंगल के मुकाबले क्योंकि Troy map के अंदर बॉट वगर बहुत जादा आ रहे है क्योंकि टीम मेट अगर मैं एक मैच खेलता तो मुझे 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 से दो या तीन ही टीम मिलती है और बाकी तो सब बहुत ही मिलते हैं तो अगर रहेंग पुश करना है तो ये सबसे easy तरीक है कि आप Troy map खेलो और दबा के rank पुश करो तो जादा easy है अगर आपको rank पुश करना है अभी Troy के बिराबर में एक चीज और बता देता हूं थेखो Troy map जो है na Troy map अगर आप अगर आप Troy map खेलता हो तो एक अलगी game का आपको experience देखने को मिलता है वहरे तो इरेंगल के अंदर भी काफी सारी चीजे मोडिवाइड कर दिया है पूरे इरेंगल को destroy कर दिया है 51 का बना दिया लेकिन आपको इरेंगल की all total सारी location अगरा पता ही है पहले से लेकिन आपको Troy की location नहीं पता है क्योंकि Troy के अंदर इसी बहुत सारी location है जिसको आप explore करोगे तो आपको खुद भी बहुत जादा मज़ा आएगा क्योंकि मैं भी खेलता हूँ मुझे कौफी जादा मज़ा आता है रेंगल में बहुत ही कम खेल है Troy में बहुत जादा खेलता हूँ क्योंकि future जो है अगर आप e-sports वगरा में grow करना चाहते हो बहुत सारी चीज़े करना चाहते हो competition जीतना चाहते हो तो Troy में बहुत सही रहेगा क्योंकि भाई जब तक आप किसी map के कोने कोने को नहीं जानोगे तो आप फिर मतलब adjustment भी नहीं कर पाओगे अगर tournament वगरा होंगे आपको पता ही नहीं रहेगा कि कौन सी जगा कहाँ पर है तो इसलिए भी मैं प्रफेर करता हूँ कि आप Troy में ज़रूर खेलो और Troy मैप जो है ना काफी बड़ा मैप भी है और काफी अच्छा भी है नहीं कार गन यह सारी नहीं चीजें सीखने को भी मिलती है तो कमेट ज़रूर कर देना और अगर आज सस्क्राइब नहीं किया भी तक तो भाई कर दो क्योंकि family को भाई बड़ा करने वाले डेल्टा वाली family को तो भी सस्क्राइब ज़रूर कर देना और मिलते फिर नहीं वीडियो में तब तक के नहीं प्राइब।